जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को गगनेंद्र नाथ टैगोर के बारे में बताऊंगा, जो कि बंगाल शैली से संबंधित कलाकार हैं। बंगाल शैली में इन्होंने प्रयोगधर्मी प्रवृत्ति के ये कलाकार रहे हैं, बंगाल शैली से संबंधित हैं और इनके चित्रों में जो है क्यूबिस्ट फॉर्म दिखता है, घनवाद का प्रभाव इनके चित्रों में दिखता है। तो गगनेंद्रनाथ टैगोर से संबंधित एग्जामों में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो भी कला से संबंधित अभी एग्जाम होने वाले हैं, जैसे UP TGT, PGT, KVS, NVS, DSSSB, NET, JRF, कला से संबंधित सभी एग्जामों के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। गगनेंद्रनाथ टैगोर, इनका जो समय है अठारह सौ सड़सठ से लेके उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी के बीच। ये गगनेंद्रनाथ टैगोर का एक फोटो है, आप देख लीजिए। गगनेंद्रनाथ टैगोर अठारह सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी इनका समय है। गगनेंद्रनाथ टैगोर का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ था? तो इनका जो जन्म है अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में जोड़ा साको, कोलकाता, पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था। किस कलाकार ने भारतीय विषयों के चित्रण के लिए सर्वप्रथम घनवादी प्रयोग किए? गगनेंद्रनाथ टैगोर। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है। इन्होंने सर्वप्रथम घनवादी प्रयोग किए थे भारतीय विषयों के चित्रण के लिए। इनके चित्रों में घनवादी प्रभाव दिखाई देता है। Bengal home industries association Kolkata, Bengal Kutir Udyog Sanstha उन्नीस सौ तेरह की स्थापना किसने की थी? गगनेंद्रनाथ टैगोर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। गगनेंद्रनाथ टैगोर के माता व पिता का क्या नाम था? तो माता का नाम था सुदामिनी टैगोर और पिता का नाम था गुणेंद्रनाथ टैगोर। बंगाल शैली का प्रथम व्यंग कलाकार कौन था? तो गगनेंद्रनाथ टैगोर। गगनेंद्रनाथ टैगोर को बंगाल शैली का प्रथम व्यंग कलाकार कहा जाता है। ये एक कार्टूनिस्ट कलाकार के रूप में भी जाने जाते हैं। किस कलाकार ने आगे चलकर बंगाल शैली की वास विधा को त्याग कर कैरिकेचर को अपनी कला का साध्य बना लिया? तो ये गगनेंद्रनाथ टैगोर ने। गगनेंद्रनाथ टैगोर ने अवनींद्रनाथ टैगोर के साथ मिलकर कब इंडियन सोसाइटी of Oriental Art Kolkata की स्थापना की थी ये 1907 में। Indian Society of Oriental Art की स्थापना गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने अवनींद्रनाथ टैगोर के साथ मिलकर 1907 में की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। गगनेन्द्रनाथ टैगोर को कला विदुषी स्टेला क्रेमरिस ने कला ने कब पहला भा, पहला भारतीय घनवादी कलाकार कहकर पुकारा था? उन्नीस उन्नीस सौ बाईस में। 1922 में स्टेला क्रेमरिस ने इन्हें प्रथम भारतीय घनवादी कलाकार कहकर पुकारा था गगनेन्द्रनाथ टैगोर को। गगनेन्द्रनाथ टैगोर के व्यंग चित्र वर्ष 1917 में किस पत्रिका में प्रकाशित हुए थे? <coughs> सॉरी दोस्तों, किस पत्रिका में प्रकाशित हुए थे? द रिव्यू पत्रिका। द द रिव्यू पत्रिका में 1917 में इनके व्यंग चित्र प्रकाशित हुए थे। गगनेन्द्रनाथ टैगोर द्वारा चित्रित बच्चों के लिए किस प्रसिद्ध पुस्तक को लिखा? बहादुर बहादुर बच्चों के लिए इन्होंने चित्रित बच्चों के लिए उन्होंने प्रसिद्ध पुस्तक लिखा था। गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने लगभग कितनी वर्ष की आयु में चित्रकारी शुरू की थी? तो 38 वर्ष की आयु में इन्होंने चित्रकारी शुरू की थी। गगनेन्द्रनाथ टैगोर के चित्रण का प्रिय माध्यम क्या था? तो जल रंग इनका प्रिय माध्यम था। गगनेन्द्रनाथ टैगोर चित्रकारी के अलावा और क्या करते थे? ये फोटोग्राफी में भी रुचि रखते थे। किस चित्रकार द्वारा बनाए गए चित्र घनवादी और स्वप्निल शैली की याद दिलाते हैं? तो गगनेन्द्रनाथ टैगोर के चित्रों में देखने को मिलता है। गगनेन्द्रनाथ टैगोर किस कला शैली से काफी प्रभावित थे? तो घनवादी शैली। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आधुनिक कला के व्यंग चित्रों का जनक किस कलाकार को कहा जाता है? गगनेन्द्रनाथ टैगोर को। गगनेन्द्रनाथ टैगोर का सबसे पहला घनवादी सबसे पहला घनवादी कलाकार कहकर किसने पुकारा था? तो स्टेला क्रेमरिस ने। गगनेन्द्रनाथ टैगोर के चित्रण में घनवादी प्रयोग कब शुरू हुए? तो 1921 ईस्वी से। गगनेन्द्रनाथ टैगोर अवनींद्रनाथ टैगोर से कैसे संबंधित थे? तो बड़े भाई थे ये। बाल साहित्य बच्चों के लिए बहादुर बहादुर किसने लिखी? तो ये गगनेन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया है। गगनेन्द्रनाथ टैगोर का पालन पोषण किसकी देखरेख में हुआ था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर की देखरेख में हुआ था। गगनेन्द्रनाथ टैगोर की कला किस काल से संबंधित है? तो ये आधुनिक काल से संबंधित है। गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने चित्रकला की औपचारिक शिक्षा कहाँ से ली थी? कहीं से नहीं, इन्होंने चित्रकला की शिक्षा नहीं ली थी।
गगनेन्द्रनाथ टैगोर चित्रकार के अलावा और क्या थे? तो ये एक लेखक, शिक्षक और व्यंग्यकार के रूप में जाने जाते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तक जीवन स्मृति 1912 का चित्रण किसने किया था? तो गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने किया था। प्रसिद्ध कला चितेरी सुनैना देवी का गगनेन्द्रनाथ टैगोर से क्या संबंध था? तो ये बहन थी गगनेन्द्रनाथ टैगोर की। सर्वप्रथम भारतीय विषयों के चित्रण के लिए किसने घनवादी प्रयोग किए? गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। गगनेन्द्रनाथ कैसे कलाकार थे? स्वयं शिक्षित घनवादी चित्रकार थे ये। स्टेला क्रेमरिस ने वर्ष 1922 में किस पत्रिका के अपने एक लेख में गगनेन्द्रनाथ को घनवादी चित्रकार कहकर संबोधित किया था? तो रूपम पत्रिका। भारत के प्रथम कार्टूनिस्ट कौन थे? गगनेन्द्रनाथ टैगोर। याद रखिएगा, भारत के पहले कार्टूनिस्ट। वर्ष 1919 में कोलकाता से रूपम नामक कला पत्रिका का आरंभ किसने किया? ओसी गांगुली ने। भारत की पहली महिला कला चितेरी किसे माना जाता है? तो सुनैना देवी को। गगनेन्द्रनाथ टैगोर का देहांत किस बीमारी के कारण हुआ था? तो पक्षाघात के कारण इनका देहांत हो गया था। भारत के पहले घनवादी चित्रकार कौन थे? गगनेन्द्रनाथ टैगोर। इन्हें प्रथम घनवादी चित्रकार कहा जाता है। प्रसिद्ध चित्र जादूगर किस चित्रकार के ने जल रंग माध्यम में चित्रित किया है? तो गगनेन्द्रनाथ टैगोर। जादूगर, मैजिशियन जिसे बोलते हैं। इस चित्र को मैं दोस्तों अभी डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा। गगनेन्द्रनाथ टैगोर का देहांत कब व कहाँ हुआ था? तो 1938 में कोलकाता में इनका देहांत हो जाता है। इनके प्रमुख चित्र कौन कौन से हैं? सीढ़ियों पर भेंट, मीटिंग एट the staircase, ये कागज पर जल रंग से बना है। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। दुर्गा प्रतिमा विसर्जन, ये वास तकनीक में बना है। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में सुरक्षित है। सारंगी वादक या sarangi player Victoria Memorial Hall Kolkata में सुरक्षित है। ईस्ट एंड वेस्ट व्यंग चित्र है ये 1917 में बना है। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में सुरक्षित है। Dwarikapuri Victoria Memorial Hall Kolkata में सुरक्षित है। हिमालय पर Parvati Victoria Memorial Hall Kolkata में है ये। Spirit of the night Victoria Memorial Hall Kolkata में सुरक्षित है। Morning and evening star Victoria Memorial Hall Kolkata में स्थित है। Lady in black Victoria Memorial Hall Kolkata में है ये। सात भाई Champa Victoria Memorial Hall Kolkata में स्थित है ये, संग्रहित है। सिटी इन द नाइट कागज पर जल रंग में बना है, 1925 में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता में सुरक्षित है। चैतन्य का गृह त्याग, डिपार्चर ऑफ चैतन्य, वास तकनीक में है, जल रंग में।
टेम्पल क्यूबिस्ट कागज पर वाश एंड टेम्परा से बना 1925 में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। जादूगर मैजिशियन कागज पर जल रंग में है, 1925 में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। स्वर्णिम द्वारिका कागज पर जल रंग से 1925 में बना है। प्रेमदूत कैनवास पर तैल रंग से बना है ये, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। मानव चित्कार तो ये कागज पर स्याही से बना है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। ओ मास्टर कागज पर जल रंग से बना है ये। बाल रूम डांस काफी फेमस है ये, कागज पर जल रंग व स्याही से बना है। पैलेस ऑफ स्नो कागज पर स्याही से बना है। पुरी का मंदिर कागज पर जल रंग से बना है, इलाहाबाद संग्रहालय में ये। अर्जुन और चित्रांगदा, तुषार ध्वलित, बंदी राजकुमारी का अनूठा अफसाना, डेसोलेट हाउस, भारती कौवे, रहस्यमय घुड़सवार, Aladdin cave, Marichika, the fair princess, passing of the artist, ये कुछ इनके प्रमुख चित्र थे। यहाँ पे इनका एक बहुत ही फेमस छापा चित्र है जलपान, जो कि लिथोग्राफ में है, 1917 में इन्होंने किया है। इनके कुछ प्रमुख चित्रों को दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। ये इनका एक चित्र है, आप देख लीजिए। ये भी एक चित्र है। ये चित्र जो है प्रतिमा विसर्जन इस चित्र का नाम है, बहुत ही फेमस चित्र है ये। ये भी एक चित्र है। हमने आपको बताया कि इनके चित्रों में घनवादी प्रभाव, आप देखिए यहाँ पर ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स दिखाई दे रहे हैं, क्यूबिज्म का प्रभाव इनके चित्रों में देखने को मिलता है। ये भी एक चित्र है, बेड ऑफ एरोज, भीष्म, तीर का ये बेड बना हुआ है, उसमें भीष्म जी हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ध्यान से, ये भीष्म जी को लेटे हुए दिखाया गया, यहाँ पे नीचे ये तीर बने हुए हैं। एक और चित्र यहाँ पे है, मोमेंट करके ये चित्र है। ये एक और चित्र है, वाइल्ड वुमेन, आप देख लीजिए। ये भी एक चित्र है, मॉर्निंग स्टार, मॉर्निंग स्टार इस चित्र का नाम है। एक और चित्र यहाँ पे है, आप देख लीजिए ध्यान से।
एक और चित्र यहाँ पे टेम्पल, क्यूबिस्ट स्टाइल में ये टेम्पल बनाए हैं वो घनवादी शैली में। एक और चित्र यहाँ पे है रॉन्ग कॉपरेशन, ये देखिए। एक और चित्र यहाँ पे है चीना टाउन कोलकाता में ये है, ये चित्र है, देख लीजिए। एक और चित्र यहाँ पे है रविन्द्रनाथ टैगोर को उन्होंने बनाया है। एक और चित्र यहाँ पे है fair in the moonlight, fair fairy in the moonlight, fairy in the moonlight इस चित्र का नाम है। ये एक और चित्र है, आप देख लीजिए। मीटिंग एट the staircase, काफी फेमस चित्र है ये, मीटिंग इन द स्टेयरकेस। ये एक और चित्र है, स्टेशन है ये रिस्पेक्टिंग वोमेन, ये देखिए। दुर्गा प्रतिमा विसर्जन, ये स्वर्णपुरी द्वारिका काफी फेमस है ये, क्यूबिस्ट स्टाइल में ये भी देखिए बनाया है। ये गगनेन्द्रनाथ टैगोर द्वारा 1925 में बना है, कागज पर जल रंग से बना है ये। ये बहुत ही फेमस चित्र है, अक्सर एग्जाम में ये चित्र पूछा जाता है, KVS, नवोदय और DSSSB के एग्जामों में ये चीज़ पूछा जाता है। मजिशियन, म्यूजिशियन जिसका नाम है जादूगर। देखिए इस चित्र को दोस्तों मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ क्या है इस चित्र में। चित्र का क्या नाम है? जादूगर। चित्रकार गगनेन्द्रनाथ टैगोर है। माध्यम किस माध्यम में बना है? कागज पर जल रंग में। समय क्या है? 20वीं सदी के आरंभ में ये बनाया गया है। काल आधुनिक काल में। तकनीक क्या है? टेम्परा तकनीक में है। संग्रह कहाँ पर है ये? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने जल रंग की टेम्परा विधि से यूरोपीय शैली क्यूबिस्ट पर आधारित इस चित्र को 20वीं सदी के आरंभ में बनाया था। इस चित्र में विविध रंगों को प्रकाश व छाया के बेहतरीन संयोजन से ज्यामितीय आकृतियों, क्यूब जिसे घन कहा जाता है, की शक्ल में दिखाई गई हैं। उनके आधार तल पर कई भागों में खंडित, आधार तल जो है कई भागों में खंडित दिखाई पड़ते हैं। यही क्यूबिस्ट का जादू है। इस चित्र के धरातल पर लाल रंग ने पूरे चित्र को आधार प्रदान किया। देखिए ये जो लाल रंग है यहाँ पर जो दिखाया गया है यहाँ से ये सब, तो ये आधार है एक तरह से।
श्याम श्वेत, काला और सफ़ेद रंगों की विभिन्न आभाओं से ज्यामितीय आकृतियों के विभिन्न आयामों को खूबसूरती से खूबसूरती से प्रदर्शित किया गया। दाढ़ी वाले जादूगर ने जापानी शैली के श्वेत वस्त्र पहने हैं जो कि पश्च भाग की शीशे से बनी इमारत का हिस्सा दिखाई देता है। देखिए यहाँ पर जादूगर को यहाँ पे दिखाया गया है। उसके सामने एक सुंदर राजकुमारी को शीशे वाले केबिन में खड़े हुए दिखाया गया है। चित्र में दाहिनी ओर सीढ़ियों के ऊपरी तल पर काले वस्त्रों में एक रहस्यमयी आकृति को दिखाया गया है। पूरा चित्र किसी आधुनिक शोरूम की भांति दिखाया गया है, जहाँ प्रकाश के परावर्तन से प्रकाश छाया की मनमोहक उत्पत्ति एक माया नगरी का आभास देती है। यहाँ पे देखिए, ये जादूगर है, ये जो है एक जादूगर है ये, और यहाँ पर एक राजकुमारी का फेस आपको दिख रहा होगा, ये है। यहाँ पर एक काली आकृति बनाई हुई है सीढ़ियों के पास, आप देखिए ध्यान से, और इसमें क्यूबिस्ट शैली का सुंदर प्रयोग किया गया है। ये चित्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ये एक और चित्र है रविन्द्रनाथ टैगोर का। तो दोस्तों इस तरह से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में बताए हैं। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।